जय हिंद दोस्तों, welcome to Sonu army classes. Friends, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा धमाकेदार, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम आज कवर करेंगे CHEMISTRY के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि रिपीट हो चुके हैं एग्जामों में, या फिर जिनके आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, या फिर आप समझ लीजिए कि ये CHEMISTRY की एक मैराथन क्लास ही हम आप लोगों के लिए चला रहे हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना किसी स्किप के, हर एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और फ्रेंड्स, ये जो CHEMISTRY के 100 क्वेश्चन है, अगर आप इसकी PDF चाहते हैं तो इसकी PDF आपको जो हमारी टेस्ट सीरीज़ है, आप टेस्ट सीरीज़ को अनलॉक करिए, वहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज़ के साथ साथ इस इन क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की PDF भी आपको अवेलेबल हो जाएगी, मिल जाएगी, जहाँ पर आप इसको देखकर भी सिंप्लीफाई कर सकते हो और विद सॉल्यूशन आपको ये PDF मिलेगी। तो जल्द से जल्द Sonu Army Classes ऐप को डाउनलोड कीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? Who discover the electron? तो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉन किसके द्वारा खोजे गए थे? जे जे थॉम्सन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? Who discover the proton? किसके द्वारा की गई थी? रदरफोर्ड के द्वारा। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा। कोई कह रहे होंगे कि मैडम इसका आंसर तो गोल्डस्टीन होना चाहिए, क्योंकि गोल्डस्टीन ने रदरफोर्ड से पहले प्रोटॉन की खोज की थी, तो पहले तो की थी, लेकिन फ्रेंड्स जो प्रोटॉन नाभिक के अंदर जो प्रोटॉन पाया जाता है, पॉजिटिव चार्ज एक नाभिक के अंदर पाया जाता है, ये इसकी खोज रदरफोर्ड ने की थी, इसलिए प्रोटॉन की खोज हमारा एटॉमिक थ्योरी से रिलेटेड जो है तो उसे रदरफोर्ड माना गया है। गोल्डस्टीन ने जो प्रोटॉन है एक धनात्मक आवेश के रूप में प्रोटॉन की खोज की थी, इसलिए इसका राइट आंसर फ्रेंड्स रदरफोर्ड ही होगा। मैं आपको बता दूं इसका आंसर आपको टिक कैसे करना है। अगर आपको ऑप्शन में रदरफोर्ड नहीं दिया और गोल्डस्टीन दिया तो आप गोल्डस्टीन पर टिक कर सकते हो। अगर ऑप्शन में ये दोनों ऑप्शन दिए हों आपको तो आपको रदरफोर्ड पर ही टिक करना है, ये बिल्कुल करेक्ट है, नहीं तो गलत हो जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने बहुत एनालिसिस किया, उसके बाद इसका आंसर आपको मैं दे रही हूँ, आप भी इसको चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज की थी, हु डिस्कवर्ड न्यूट्रॉन? तो फ्रेंड्स न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? जे जेम्स चैडविक के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान आपको याद होना चाहिए, what is the mass of electron? तो फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? Nine point one zero nine five into ten to the power minus twenty eight gram. Friends ये है ना ट्वेंटी एट की जगह पे आपको कहीं कहीं दिखा जाए दिखाई देगा थर्टी वन, माइनस थर्टी वन भी यहाँ पर लिखा होगा, लेकिन वो क्या होगा, किलोग्राम में होगा। तो आप ग्राम और किलोग्राम में ज़रा चेक करके इसका आंसर बिल्कुल टिक कीजिएगा। किलोग्राम में होगा माइनस थर्टी वन होगा और ग्राम में होगा तो minus twenty eight gram. Next question है, प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है? What is the mass of proton? तो फ्रेंड्स ये जो मैं द्रव्यमान आपको बता रही हूँ सारे ग्राम में है। अगर आपको थोड़ी सी वैल्यू में डिफरेंस लगे तो ग्राम किलोग्राम का कन्वर्जन करके ज़रूर देखिएगा, हो सकता है एग्जाम में ऑप्शन आपको किलोग्राम में भी दे दे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा?
Option A one point six seven two three या फिर वन पॉइंट सेवन थ्री लगभग ten to the power minus twenty four gram में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? What is the mass of neutron? Friends neutron, electron, proton के द्रव्यमान और उनके आवेश आपको सभी को याद होना चाहिए, आईएमपी है ये। और इस पेपर में जो मैंने सौ क्वेश्चन CHEMISTRY के इंक्लूड किए हैं, वेरी वेरी आईएमपी, इनको तो आपको रट ही लेना है, इनसे बाहर एक क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा, इसको जरूर कंप्लीट करिएगा और बिल्कुल एग्जाम से पहले रट के जाइएगा। तो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान यहाँ पर पूछा है, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान फ्रेंड्स कितना होता है? One point six seven five into ten to the power minus twenty four gram. Next question है, इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? ये आईएमपी क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है आप सभी को याद होना चाहिए फ्रेंड्स, वो कितना होता है? One point six zero two into ten to the power minus nineteen gram. यहाँ पर मैंने ऑप्शन डी नहीं डाला है, तो आप ऑप्शन डी कुछ भी मान सकते हैं या नन ऑफ दिस में लिख देती हूँ, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन का आवेश आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन पर आवेश कितना होता है? What is the charge on neutron? तो फ्रेंड न्यूट्रॉन पर कितना चार्ज होता है? न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता, वो क्या होता है? एकदम न्यूट्रल होता है, उदासीन होता है। परमाणु की परमाणु संख्या निम्नलिखित में से किसकी संख्या देती है? Atomic number of an atom gives the number of each of the following. तो फ्रेंड्स एटॉमिक जो नंबर है, एटॉमिक नंबर आपको क्या बताता है कि उसमें कितने इलेक्ट्रॉन और कितने प्रोटॉन होंगे, ये दोनों चीज़ें ही ये बताता है। इसका राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों बताता है। द्रव्यमान संख्या क्या है? What is the mass number? अब यहाँ पर द्रव्यमान संख्या पूछी है, तो द्रव्यमान संख्या क्या होती है फ्रेंड्स, जिसे एटम मास नंबर कहा जाता है। ये न्यूमेरिकल में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपको। मास नंबर फ्रेंड्स होता है क्या? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, इन दोनों का जो सम होता है उसे कहा जाता है द्रव्यमान संख्या यानी कि मास नंबर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परमाणु की द्रव्यमान संख्या इतनी देके रखी है, परमाणु संख्या सत्रह है, तो प्रोटॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। जब यहाँ पर द्रव्यमान संख्या आपको दे के रखी है जो कि क्या होती है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, मैंने अभी बताया वो कितनी आपको सैंतीस दे के रखी हुई है, और परमाणु संख्या यानी कि एटॉमिक नंबर वो कितना है, सत्रह है। और एटॉमिक नंबर फ्रेंड्स किसके बराबर होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। तो इन्होंने क्या पूछा, प्रोटॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए, और प्रोटॉन की संख्या फ्रेंड्स यहाँ पर कितनी निकली, सत्रह, क्योंकि प्रोटॉन किसके बराबर होता है, परमाणु संख्या के बराबर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन के एक परमाणु में छह प्रोटॉन होते हैं, प्रोटॉनों की संख्या छः दे के रखी है, इसकी द्रव्यमान संख्या बारह है, द्रव्यमान संख्या प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन कितनी है, बारह है, तो इसमें कितने न्यूट्रॉन होंगे, तो प्रोटॉन यहाँ पर छः रख दीजिए तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन आ जाएंगे, कितने आएंगे वो भी छः। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व का परमाणु क्रमांक तेरह है, इसका द्रव्यमान संख्या सत्ताईस है, तो इसमें प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात करो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसमें सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। एक तत्व का परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक क्या होता है, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, ये होता है परमाणु क्रमांक इसके बराबर। और द्रव्यमान संख्या क्या होती है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, जो कि कितनी है? सत्ताईस। अब यहाँ पर क्या पूछा है? प्रोटॉन पूछा है, इलेक्ट्रॉन पूछा और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन कितना निकला? तेरह। इलेक्ट्रॉन भी कितना निकलेगा? तेरह। अब न्यूट्रॉन निकालने के लिए यहाँ पर तेरह रख दीजिए, इधर आके माइनस हो जाएगा तो कितना मिलेगा? चौदह। तो कितना निकला? तेरह, तेरह, चौदह। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन है, थोड़ा सा अगर हाई लेवल का पेपर अगर आ जाएगा ना फ्रेंड्स तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। एम जी टू प्लस का परमाणु क्रमांक बारह है, इसका परमाणु क्रमांक बारह है, मतलब इसमें कितने प्रोटॉन कितने हैं? बारह है। मैं इलेक्ट्रॉन बारह नहीं लिख रही हूँ इसको, वो क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये प्लस चार्ज लगा है। प्लस चार्ज लगने से फ्रेंड्स ये आज ये फ़र्क पड़ जाता है। जब यहाँ पर कोई आवेश होता है ना प्लस में या माइनस में, तो ये नंबर ऑफ जो परमाणु क्रमांक है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर कभी नहीं आते। ये कब आते हैं? जब आपका नॉर्मल जो एटम दे के रखा ना उसके लिए ये कंडीशन फॉलो करती है। अब यहाँ पर प्लस टू दे के रखा मतलब क्या है कि इसने क्या कर दिया है, दो इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं, दो इलेक्ट्रॉन दे दिए मतलब इसके इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे यहाँ पर बारह होने चाहिए, लेकिन उसने दो दे दिए तो उसके इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, बारह माइनस दो करेंगे तो दस हो जाएंगे। यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन आएंगे, बारह प्रोटॉन आएंगे। और द्रव्यमान संख्या भी पूछी है यहाँ पर, मास नंबर जो कि क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। अब न्यूट्रॉनों की संख्या तो बारह दे के रखी है, प्रोटॉन हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो कितनी निकलेगी, चौबीस। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन दस रहेंगे और प्रोटॉन बारह और मास नंबर चौबीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन मैंने इंक्लूड कर लिया ताकि आपका थोड़ा सा और कंसेप्ट क्लियर हो जाए। किसी ऋण आयन, यहाँ पर ऋण आयन दे के रखा है कि द्रव्यमान, किसी ऋण आयन की द्रव्यमान संख्या चौदह है, यदि इसमें से यदि इसमें दस इलेक्ट्रॉन हो तो तत्व में न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। द्रव्यमान संख्या आप सभी को पता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होती है, जो कि कितनी है, चौदह। अब यहाँ पर क्या पूछा गया है फ्रेंड्स, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने होंगे। यहाँ पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हमें बताना है, उसके लिए हमें चाहिए नंबर ऑफ प्रोटॉन। और नंबर ऑफ प्रोटॉन फ्रेंड्स कितने होते हैं, यहाँ पर अगर हमें ओरिजिनल इलेक्ट्रॉन पता चल जाए तो ओरिजिनल इलेक्ट्रॉन जो रहते हैं वो ओरिजिनल प्रोटॉन के बराबर, मतलब जो ये एक्स है नॉर्मल एक्स, जितने इलेक्ट्रॉन इसमें होंगे उतने ही प्रोटॉन होंगे ये, लेकिन यहाँ पर एक्स माइनस थ्री है और यहाँ पर फिर फ्रेंड्स कितने हैं, दस इलेक्ट्रॉन हैं। इसमें बोला है इन्होंने कि ये जो तत्व है अभी इसने जब तीन दे तीन ले लिए, इसने तीन इलेक्ट्रॉन लिए हैं, माइनस का मतलब ये है कि इसने तीन इलेक्ट्रॉन लिए हैं और लेने के बाद इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए टोटल दस, लेकिन इसके पास ओरिजिनल कितने होंगे, तीन हटा देंगे तभी तो ओरिजिनल इलेक्ट्रॉन आएंगे, और जो ओरिजिनल इलेक्ट्रॉन होते हैं वही ओरिजिनल प्रोटॉन के बराबर होते हैं। तो यहाँ पर कितने होंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन सात हो जाएंगे। तो यहाँ पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन फ्रेंड्स कितना आएंगे, माइनस सात हो जाएगा, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन की वैल्यू आएगी सात। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी है, ध्यान रखिएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनके द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, मतलब मास नंबर जो है मास उनका डिफरेंट होगा और परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर सेम होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो इसको याद रख लीजिए, उन्हें आइसोटोप्स यानी कि समस्थानिक कहा जाता है। जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न तथा द्रव्यमान संख्या समान हो, मतलब अपोजिट अगर हो जाते हैं, मतलब एटॉमिक नंबर सेम होते हैं और मास नंबर डिफरेंट हो जाते हैं, तो फ्रेंड्स उन्हें क्या कहा जाता है? समभारिक यानी कि आइसोबार्स। न्यूक्लियॉन्स क्या होते हैं? क्या होते हैं फ्रेंड्स न्यूक्लियॉन? न्यूक्लियॉन्स फ्रेंड्स वो होते हैं जिनमें क्या होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं, उसे कहा जाता है न्यूक्लियॉन। हाइड्रोजन तत्व के कितने समस्थानिक है आप सभी को पता होगा, तीन समस्थानिक है, नाम भी याद कर लीजिए, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। ठीक है, ये तीन समस्थानिक होते हैं हाइड्रोजन के, बहुत आईएमपी क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन का वहन करता है, प्रोटॉन कैरीज। तो प्रोटॉन फ्रेंड्स क्या कैरी करता है? पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रल होता है, या फिर दो पॉजिटिव चार्ज होते हैं या फिर नेगेटिव चार्ज होते हैं। तो फ्रेंड्स क्या होता है इसमें? पोज, एक पॉजिटिव चार्ज होता है। किसी पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने पदार्थ, किसने प्रतिपादित किया था? Who formulated the atomic theory of weight. तो फ्रेंड्स किसने प्रतिपादित किया था? ये डाल्टन ने। बहुत आईएमपी क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु का भाग नहीं है? Which of the following is not a part of atom. तो फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सभी होते हैं, लेकिन जो फोटोन होता है वो इसका पार्ट नहीं होता। वो क्या होता है? एनर्जी के बंडल्स कहा जाता है इन्हें, ये परमाणु का भाग नहीं है। परमाणु के नाभिक में होते हैं, nucleus of an atom consist of. तो फ्रेंड नाभिक में क्या क्या होते हैं आप सभी को पता होगा। नाभिक में क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन आसपास चक्कर लगाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कण विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र द्वारा विक्षेपित नहीं होगा? Which of the among following particles will not deflected by electric और मैग्नेटिक फील्ड। तो फ्रेंड्स ऐसे जो पार्टिकल्स जिनमें कोई चार्ज नहीं होता है ना, वो डिफ्लेक्ट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन में पॉजिटिव, न्यूट्रॉन और पॉजिट्रॉन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो न्यूट्रॉन होता है उस पर वो क्या होता है, उदासीन होता है, इसलिए वो डिफ्लेक्टेड नहीं होगा। और पॉजिट्रॉन भी क्या होता है, बाई चांस पॉजिटिव चार्ज का ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के ट्यूमर के इलाज के लिए रेडियो आइसोटोप का इस्तेमाल किया जाता है। तो कौन से आइसोटोप का इस्तेमाल किया जाता है फ्रेंड्स? कोबाल्ट सिक्सटी का। निम्नलिखित में से कौन सा एल कोश में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या हो सकती है? Maximum number of electron in L shell. तो फ्रेंड्स एल जो होती है उसमें मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आठ। एल के बाद आती है एम शेल। एम शेल में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या फ्रेंड्स कितनी होती है? अट्ठारह। उसके बाद आती है एन शेल, और एन शेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या फ्रेंड्स कितनी होती है? मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक कितने रासायनिक तत्वों की खोज की जा सक की जा चुकी है? How many chemical elements have been discovered so far. तो कितने एलिमेंट्स खोज किए जा सकते किए, किए जा चुके हैं फ्रेंड्स अभी तक? एक सौ अट्ठारह।
आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्ति और ऊर्ध्वाधर स्तंभों को क्रमशः कहा जाता है। The horizontal row and vertical column in the periodic table are termed respectively. तो जो हॉरिजॉन्टल कॉलम ये होते हैं और वर्टिकल कॉलम ये होते हैं। हॉरिजॉन्टल कॉलम को फ्रेंड्स क्या कहा जाता है? आवर्त, और जो नीचे वाले कॉलम होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? समूह या फिर ग्रुप्स कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी किस वैज्ञानिक द्वारा किए गए वर्गीकरण पर आधारित है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये नहीं पूछा है कि आव-, आधुनिक आवर्त सारणी किसके द्वारा दी गई है, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा। यहाँ पर पूछा है कि जो आधुनिक आवर्त सारणी बनाई गई है वो जो इसके पहले कौन सी आवर्त सारणी किसके द्वारा दी गई थी जिस पर वो बेस्ड है। तो फ्रेंड्स वो किसके द्वारा, मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी बनाई थी उस पर निर्भर करके ये आधुनिक आवर्त सारणी बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी किसके द्वारा दी गई थी? तो modern periodic table is given by Moseley. आधुनिक आवर्त सारणी पर आधारित है। Modern periodic table based on friends किस पर आधारित है? आधुनिक आवर्त सारणी परमाणु संख्या पर, एटॉमिक नंबर पर। और जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी है फ्रेंड्स वो किस पर निर्भर करती है? एटॉमिक मास पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्वों के वर्गीकरण हेतु अष्टक नियम किसके द्वारा दिया गया था? थ्योरेटिकल ऑफ एलिमेंट है यहाँ पर किसके द्वारा दिया गया था फ्रेंड्स ये अष्टक नियम? न्यूलैंड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स में सबसे सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ब्रह्मांड में पूछा है फ्रेंड्स, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ब्रह्मांड में पूछा गया है तो ब्रह्मांड में किस कौन सा सबसे ज्यादा पाया जाता है? हाइड्रोजन। नेक्स्ट है, भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है? तो यहाँ पर हमारा जो भूपर्पटी है यानी कि अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो फ्रेंड्स वो कौन सा है? ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, भूपर्पटी में ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक मात्रा में उपलब्ध तत्व कौन सा है? तो ऑक्सीजन के बाद दूसरे नंबर पर कौन सा तत्व अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है फ्रेंड्स? तो वो क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा सिलिकॉन। निम्नलिखित में से कौन सा मूल तत्व है? मेन एलिमेंट है, बेसिक एलिमेंट। तो रेत, हीरा, संगमरमर और शक्कर ये सब बनाए गए, इसमें से जो हीरा है वो मेन एलिमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत की सर्वोच्च चालक धातु कौन सी है? विद्युत की जो सबसे ज्यादा कंडक्टर चालक धातु है, the best conductor of electricity, वो कौन सी मेटल है फ्रेंड्स इन सभी में? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? चांदी, सिल्वर को सबसे ज्यादा सर्वोत्तम चालक धातु माना गया है। वह अधात्विक तक जो विद्युत का सुचालक होता है, the no the metallic the non metallic element which is a good conductor of electricity. अब यहाँ पर विद्युत का सुचालक तो पूछा है लेकिन अधात्विक नॉन मेटेलिक एलिमेंट पूछा है, तो फ्रेंड्स वो कौन सा होता है? ग्रेफाइट, जो कि क्या है? कार्बन का ही एक अपरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अक्रिय गैसों को किस वर्ग का तत्व कहते हैं? Which class of element are called inert gases. तो फ्रेंड्स अक्रिय गैसें कौन से वर्ग का जो समूह है, कौन से वर्ग में पाई जाती है? शून्य वर्ग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नोबल गैस नहीं है? Which of the following is not a noble gas. तो हमारी जो नोबल गैस है उसमें क्या आती है friends? Helium, neon, krypton, xenon, ये सभी क्या आती है? नोबल गैस आती है, लेकिन जो हाइड्रोजन है वो नोबल गैस नहीं है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे प्रबलतम ऑक्सीकारक जो है ऑक्सीडाइजर पदार्थ, the most powerful oxidising substance is कौन सा है फ्रेंड्स? सबसे ज़्यादा जो ऑक्सीकारक है वो फ्लोरीन, फ्लोरीन को सबसे ज़्यादा ऑक्सीकारक तत्व माना गया है। नेक्स्ट है, प्रकृति का सबसे हल्का धातु तत्व कौन सा है? The lightest metallic element in nature is. तो सबसे हल्की जो है धातु पूछी हुई है वो कौन सी होती है फ्रेंड्स? लिथियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? Which of the following is non metal. Non ध्यान रखिएगा यहाँ पर अधातु पूछी है, नॉन मेटल पूछी है जो कि लिक्विड यानी कि द्रव अवस्था में होती है। तो फ्रेंड्स कौन सी है वो? तो इसका राइट आंसर होगा ब्रोमीन। मिट्टी के तेल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा? The element store in kerosene. सभी को पता होगा फ्रेंड्स किसे रखा जाता है, सोडियम में, क्योंकि सोडियम को, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्रियाशील होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम आयनन विभव वाला तत्व कौन सा है? Element with the lowest ion ionization potential is. तो सबसे कम आयनन विभव वाला तत्व फ्रेंड्स कौन सा होता है? सीजियम। नेक्स्ट है रेडियो, नेक्स्ट है रेडियम की खोज की थी, रेडियम वाज डिस्कवर्ड बाय। तो फ्रेंड्स किसके द्वारा की गई थी ये? पियरे और मैडम क्यूरी के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उष्मा का सबसे अधिक सुचालक होता है? कुचालक होता है, यहाँ पर सुचालक नहीं कुचालक पूछा है। Which of the following is the most poor conductor of the heat. तो फ्रेंड्स उष्मा का कुचालक इसमें कौन सा है? पारे को माना गया है सबसे अधिक कुचालक। ध्यान रखिएगा सबसे अधिक कुचालक कौन सा होता है? पारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या क्रमशः 19 और 20 है, तो इस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि जो द्रव्यमान संख्या होती है या फिर जिसे मास नंबर कहा जाता है, द्रव्यमान संख्या या फिर मास नंबर, ये किसके बराबर होता है फ्रेंड्स? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के बराबर होता है। अब हमारे पास यहाँ पर क्या क्या है, क्वेश्चन में क्या क्या दिया, न्यूट्रॉन तो दिए कितने हैं, ट्वेंटी, लेकिन प्रोटॉन नहीं है। प्रोटॉन कैसे फाइंड आउट करोगे फ्रेंड्स आप? यहाँ पर इन्होंने इलेक्ट्रॉनों की संख्या दे के रखी है। इलेक्ट्रॉन कितने हैं यहाँ पर? उन्नीस है, और यहाँ पर कोई प्लस माइनस का खेल नहीं है, इसलिए डायरेक्ट जो इलेक्ट्रॉन है वो किसके बराबर हो जाएंगे? प्रोटॉन के बराबर, दोनों बराबर होंगे। इसलिए यहाँ पर नाइनटीन है और नाइनटीन प्लस ट्वेंटी करेंगे तो नाइन होगा, नाइन और two plus one three, thirty nine इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील है, the most reactive among the halogens. तो हेलोजन में सबसे ज़्यादा क्रियाशील, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा होता है फ्रेंड्स? ये सारे हेलोजन होते हैं, क्लोरीन, फ्लो, फ्लो, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सभी हेलोजन की कैटेगरी में आते हैं हेलोजन। और इनमें सबसे ज़्यादा क्रियाशील पूछा गया है तो फ्रेंड्स वो कौन सा होगा? फ्लोरीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक आघातवर्धनीय तत्व, मोस्ट मेलायबल एलिमेंट्स कौन सा है? तो मेलिएबल, मेलिएबल एलिमेंट सबसे ज़्यादा कौन सा है? आघातवर्धनीय धातु कौन सी है? सोना। सोना सबसे आघातवर्धनीय धातु कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में धात्विक तत्व दिखाई देते हैं। In periodic table metallic elements appear. तो फ्रेंड्स धातु अधातु सभी होती है आवर्त सारणी में। इन्होंने पूछा है कि जो धातु तत्व है वो किधर पाए जाते हैं, कौन से साइड में पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा? बाएं हाथ के कॉलम में पाए जाते हैं। तो हमारा बायां किधर होगा? इधर हमारा बायां होता है, ये आवर्त सारणी होती है, ये राइट साइड होता है और ये होता है लेफ्ट साइड। तो वो कहाँ पाई जाती है सारी धातुएं, और जैसे ही आप इधर बढ़ते जाओगे अधातुएं बढ़ती जाएगी, मतलब इधर अधातुएं मिलती है। अगर अधातु का पूछे तो राइट साइड दाएं साइड में, और धातु है वो कहाँ लेफ्ट साइड में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक क्रियाशील अधातु तत्व कौन सा है? The most active non metal element. अधातु पूछा है, सबसे ज़्यादा क्रियाशील पूछा है, लेकिन अधातु पूछा है। तो फ्रेंड्स वो कौन सा होता है? अगर इस तरह से अधातु में सबसे ज़्यादा क्रियाशील पूछा जाए तो फ्लोरीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक क्रियाशील तत्व कौन सा है? धातु तत्व। अब ध्यान रखिएगा, सबसे अधिक क्रियाशील आप सभी को ये नहीं टिक कर देना कि फ्लोरीन होता है, यहाँ पर धातु और अधातु का चक्कर भी होता है। अगर अधातु पूछी हो तो फ्लोरीन और धातु पूछी हो तो सीजियम। चलिए नेक्स्ट है, सर्वाधिक इलेक्ट्रॉनिक प्राप्ति वाला तत्व कौन सा? The element which with highest electron gain. सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्राप्ति वाला तत्व भी कौन सा होता है फ्रेंड्स? क्लोरीन होता है। ये सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व, the most electronegative element, वो कौन सा होता है? फ्लोरीन को सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व माना गया है। नेक्स्ट है, सबसे प्रबल ऑक्सीकारक पदार्थ, मोस्ट पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इन सभी में से ये क्या है? ये सभी हेलोजन, और हेलोजन में सबसे ज़्यादा प्रबल ऑक्सीकारक अगर पूछा जाए तो उसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? फ्लोरीन। मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व, the most abundant element in the human body, इस मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व फ्रेंड्स कौन सा है? ऑक्सीजन पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिट्टी के तेल में रखे जाने वाला तत्व केरोसिन में किसे रखा जाता है? मैंने बताया था सोडियम को। नेक्स्ट है, हड्डियों और दांतों का निर्माण करने वाला प्रमुख तत्व, the main element that forms bones and teeth, वो कौन सा है फ्रेंड्स? कैल्शियम, सभी को पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले तत्व, मतलब प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व फ्रेंड्स कितने हैं प्राकृतिक रूप से? हमें पता है 118 एलिमेंट होते हैं टोटल अभी तक ज्ञात तत्व, उसमें से जो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, नेचुरली जो पाए जाते हैं, जिन्हें बनाया नहीं गया, आर्टिफिशियल नहीं है, क्योंकि 118 में प्राकृतिक और बनाए गए सभी मिला जुला के 118 होते हैं। यहाँ पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व पूछे जो कि कितने होते हैं? 94। नेक्स्ट है, भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व, the most abundant element in the earth crust. ध्यान रखिएगा, भूपर्पटी में पाया जाने वाला सबसे ज़्यादा तत्व कौन सा पाया जाता है वो पूछा गया है, तो ऑक्सीजन पाया जाता है। नेक्स्ट है, भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व। यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, कंफ्यूजिंग हो जाता है। The most abundant metal element in the earth crust is, metallic element पूछा है और मेटल कौन सी पाई जाती है सबसे ज़्यादा मात्रा में? एल्यूमिनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हल्का तत्व, लाइटेस्ट एलिमेंट कौन सा होता है? सबसे हल्का तत्व पीरियोडिक टेबल में कितने? 118 हैं। 118 में सबसे हल्का तत्व फ्रेंड्स कौन सा होता है? हाइड्रोजन। सबसे भारी तत्व पीरियोडिक टेबल में जितने भी एलिमेंट में उसमें सबसे भारी तत्व फ्रेंड्स कौन सा होता है? ऑस्मियम। नेक्स्ट है सबसे हल्का धातु तत्व। अब यहाँ पर सबसे हल्का तत्व, सबसे भारी तत्व हो गया। अब मेटेलिक एलिमेंट सबसे हल्की धातु मान सकते हैं। इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है, जा सकता है कि सबसे हल्की धातु कौन सी होती है। तो सबसे हल्की धातु फ्रेंड्स कौन सी होती है? पारा यानी कि मरक्यूरी। एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि द्रव अवस्था, द्रव धातु तत्व, द्रव अवस्था ऐसी कौन सी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, ऐसा क्वेश्चन भी बन सकता है। तो कौन सी पाई जाती है फ्रेंड्स? वो पारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है द्रव अधातु तत्व। अब यहाँ पर पूछा है द्रव अधातु तत्व, पीरियोडिक टेबल में जितने भी एलिमेंट है उसमें लिक्विड नॉन मेटेलिक एलिमेंट कौन सा है जो नॉन मेटल है और लिक्विड यानी कि द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो फ्रेंड्स वो कौन सा होता है? ब्रोमीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है? Which of the following has the highest electronegativity. तो फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। ऑप्शन यहाँ पर दिए हमें सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन। तो फ्रेंड्स आवर्त सारणी में लेफ्ट से राइट जाने पर जो है विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है और इनका क्रम में बता दूं, सोडियम पहले आता है, उसके बाद मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, सिलिकॉन। तो सबसे ज़्यादा किसकी होगी फ्रेंड्स यहाँ पर? सिलिकॉन की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? Which one of the following acid is found in tomatoes. ध्यान रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो टमाटर में कौन सा पाया जाता है फ्रेंड्स? ऑक्सैलिक एसिड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिछुआ के पत्तों का आकस्मिक स्पर्श जलन पैदा करता है जो किसके कारण होता है? The extend accidental touch of nettle leaves create the burning sensation which of the due to which of the acid, किसके कारण होता है ये? तो फ्रेंड्स उसमें कैसा एसिड पाया जाता है जो जलन पैदा करता है और कौन सा एसिड पाया जाता है वही यहाँ पर पूछा है, मैथेनोइक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घातक जहर साइनाइड जो है उसका रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of deadly poison cyanide? तो फ्रेंड्स उसे क्या कहा जाता है? Prussic acid. नेक्स्ट है, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of blue vitriol? Friends नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? Copper sulphate, C U S O four.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of baking soda? तो खाने के सोडे का रासायनिक नाम फ्रेंड्स क्या है? Sodium bicarbonate, N A H C O three, जिसका फॉर्मूला याद रख लीजिए। चलिए धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है? The chemical formula of washing soda is N A two C O three, sodium carbonate जिसे कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सिट्रिक अम्ल मुख्य रूप से किसमें होता है? मुक्त रूप से किसमें पाया जाता है? Citric acid is freely available in which of the following? किसमें पाया जाता है फ्रेंड्स ये? नींबू में, यानी कि लेमन में। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल चींटी के काटने में मौजूद होता है? Which of the following acid is present ant bites या फिर आंट स्टिंग में कौन सा अम्ल पाया जाता है फ्रेंड्स? Formic acid. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? What is the other name of vitamin C? क्या कहते हैं विटामिन सी को? Ascorbic acid. नेक्स्ट है, एक पारंपरिक बैटरी जो होती है उसमें निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल होता है? Traditional battery contain which of the following acid? कौन सा एसिड होता है फ्रेंड्स उसमें? Sulphuric acid, H two S O four जिसे कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमाशय रस, हमारा जो अमाशय होता है उसका रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Which acid is found in gastric juice? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एच सी एल पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सेब में पाया जाता है? Which of the following acid found in apple? तो फ्रेंड्स एप्पल में कौन सा पाया जाता है? Malic acid. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, a acid is a substance which, अब यहाँ पर हिंदी नहीं दिया है तो मैं हिंदी में आपको बता देती हूँ क्वेश्चन क्या है कि एसिड क्या होता है। एसिड यानी कि अम्ल, अम्ल क्या है? तो अम्ल क्या है फ्रेंड्स? क्या ये खट्टा स्वाद में खट्टा होता है या फिर ये H प्लस आयन देता है जब इसे पानी में या फिर किसी भी सॉल्यूशन में घोला जाता है तो H प्लस आयन देता है, या फिर ब्लू लिटमस को लाल कर देता है, ये नीले लिटमस को किसमें परिवर्तित कर देता है? लाल में, या फिर सभी करेक्ट है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? सभी, ये सभी जो प्रॉपर्टी होती है एक एसिड की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a base is a substance. अब बेस क्या होता है? बेस यानी क्षार की बात करी है, क्षार क्या है? तो क्षार क्या है? बिटर इन टेस्ट, कड़वा होता है, कड़वा। O H ion, O H minus ion है यहाँ पर, ओ एच माइनस आयन देता है एक्वस सॉल्यूशन में, डिनोट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन देता है, या फिर सारा सही है। तो इसके बारे में ये सारे पॉइंट्स क्या है? करेक्ट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, desirable range of pH for drinking water. पेयजल जो है, पीने योग्य पानी, उसकी जो पीएच वैल्यू की रेंज है फ्रेंड्स वो कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
साढ़े छः से साढ़े आठ के बीच में होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, pH value shows the numeric value of. PH value क्या शो करता है, क्या बताता है? पीएच वैल्यू से हमें क्या पता चलता है फ्रेंड्स? तो क्या बताता है pH value? Quality of chemical use for developing photographic negatives, या फिर analysing the nature of solution acidic और बेसिक, या फिर analysing the intensity of earthquake, या फिर analysing for checking purity of milk. तो फ्रेंड्स ये क्या बताता है कि आपका जो विलयन है वो कितना अम्लीय और क्षारीय प्रकृति का है, ये बताता है पीएच वैल्यू। क्योंकि पीएच वैल्यू कम होने में अम्लीय क्षारीय होने की प्रॉपर्टी बताता है, ज़्यादा होने पर क्या होता है, अम्लीय होता है, क्षारीय होता है। इस तरह से ये पीएच वैल्यू जो अम्ल है उसकी, जो सॉल्यूशन है, विलयन है, उसके अम्लता और क्षारीयता के बारे में बताता है। उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, which of the following may be possible pH value of acidic solution. तो फ्रेंड्स यहाँ पर अम्लीय जो सॉल्यूशन होता है उसकी पॉसिबल पीएच वैल्यू कितनी होती है, कितने पे अम्लीय होना स्टार्ट हो जाता है, ऐसा इन्होंने पूछा है। तो पी अम्लीय विलयन जो होता है उसकी पीएच वैल्यू फ्रेंड्स कितनी होती है, छः। छः से कम जो कैटेगरी आती है, छः से जितना कम होता जाता है ना उतना क्या होता जाता है, ये अम्लीय होता जाता है। चलिए, which of the following solution will not change the colour of blue litmus paper to red. तो नीले लिटमस पेपर को लाल लिटमस पेपर में कौन सा सॉल्यूशन चेंज नहीं करेगा, किसका इसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये क्वेश्चन में पूछा है। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा, एसिडिक सॉल्यूशन नहीं करता है जो क्षारीय होता है, क्षारीय विलयन, यहाँ पर अम्लीय विलयन और लवण। अब मैं क्षार और लवण की बात करूँ तो क्षार और लवण का नीले लिटमस पेपर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, विनेगर जो होता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो विनेगर में कौन सा अम्ल पाया जाता है फ्रेंड्स, एसिडिक अम्ल। अम्ल और भस्म, यहाँ पर भस्म नहीं क्षार है, इसको भस्म भी बोलते हैं। अम्ल और क्षार अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं? तो अम्ल और क्षार की जब अभिक्रिया होती है ना फ्रेंड्स, तो क्या बनता है, लवण और पानी, ये दो चीज़ें बनती है। नेक्स्ट है, उदासीन क्रिया में क्या बनता है? न्यूट्रल रिएक्शन में क्या फॉर्म होता है, क्या बनता है फ्रेंड्स? न्यूट्रल रिएक्शन जो होती है तो उसमें क्या बनेगा फ्रेंड्स, लवण तथा जल। ये जो अम्ल, एसिड और बेस, इन दोनों की रिएक्शन जो होती है जिसे उदासीन अभिक्रिया भी कहते हैं, इसमें लवण और जल बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल तथा भस्म के परीक्षण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? Which is use for testing acid and base. तो फ्रेंड्स किसका प्रयोग किया जाता है, आप सभी को पता होगा, लिटमस पेपर का।
लाल से नीला और नीले से लाल होना बताता है कि अम्लीय है या क्षारीय है। नेक्स्ट है, लाल पत्र को नीला कर देता है, turns red paper to blue. तो लाल को नीला कौन करता है, ये बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं फ्रेंड्स, एट लास्ट में हम भूल भी जाते हैं, उनमें मिक्सअप भी कर देते हैं, उसको ध्यान से पढ़िएगा। कौन कर देता है फ्रेंड्स? क्षार, यानी कि बेस, रेड पेपर को नीले में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट है, पीएच का निर्धारण किसने किया था? Who determined pH value. तो पीएच वैल्यू किसने, अ, मतलब खोजी थी, ये पूछा है यहाँ पर, तो इसका राइट आंसर है सोरेंस ने। सभी अम्ल धातुओं से क्रिया करके कौन सी गैस मुक्त करते हैं? तो सभी अम्ल धातुओं के साथ क्रिया कर, क्रिया करके हाइड्रोजन गैस को रिलीज करते हैं। नेक्स्ट है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? प्योर वाटर जो होता है उसका पीएच मान फ्रेंड्स कितना होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सात होता है। ना तो वो अम्लीय होता है ना क्षारीय होता है, सात वैल्यू होती है, बिल्कुल न्यूट्रल, उदासीन विलयन की वैल्यू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एसिटिक अम्ल से शक्तिशाली होता है क्यों? क्यों स्ट्रॉन्ग होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड? तो फ्रेंड्स आप हम सभी को पता है कि एसिड स्ट्रॉन्ग तब होता है जब वो क्या करता है, जब उसे विलयन में घोला जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा एच प्लस आयन को वो रिलीज करे, मुक्त करे, तो वो ज़्यादा शक्तिशाली होता है। तो इसका राइट आंसर इस हिसाब से हम क्या कह सकते हैं कि ये एच प्लस आयन उत्पन्न करने के लिए संपूर्ण आयनित हो जाता है, पूरी तरह से आयनाइज हो जाता है और सारे एच प्लस आयन को रिलीज कर देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबल क्षार का पीएच मान कितना होता है? What is the strong alkali pH value, या फिर जो स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस की जो पीएच वैल्यू है फ्रेंड्स वो कितनी होती है, कितनी होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा साढ़े दस या फिर इससे अधिक, टेन पॉइंट फाइव और मोर। नेक्स्ट है, चूना पत्थर यानी कि लाइमस्टोन का रासायनिक नाम क्या है? The chemical name of limestone is calcium carbonate, C A C O three. Next है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु कठोरतम है? Which of the following metal is the hardest? सबसे कठोरतम धातु कौन सी होती है फ्रेंड्स? प्लेटिनम। तो फ्रेंड्स ये थे हंड्रेड क्वेश्चन CHEMISTRY के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इनको आपको करना ही करना है एग्जाम से पहले। और मैं कोशिश कर रही हूँ कि और हंड्रेड क्वेश्चन CHEMISTRY के आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। तो अभी भी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि नोट, अ, जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको मिलते रहे टाइम टू टाइम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।